हेलो एबरिवान और आज हम करने वाले हैं आज हम प्लांट लगाने वाले हैं और हम प्लांट ये वाला लगाने वाले हैं इसका नाम है मदू कामनी और ये वाइट कलर की इसका जो आता है फ्लार ये वाइट कलर का होता है और इसकी स्मेल भी बहुत अच्छी होती है और ये ह हमारी मिट्टी, गार्डन सोयल, गार्डन सोयल, और अभी हमारा कमपोस्ट, अब हम इसमें इसे, मिक्स करेंगे, इसका ये फायदा है कि पोदो की ग्रोथ, अच्छी होती है, अच्छी होगी, बीच बीच में एक फोदा लग जाएगा, एक महने के बाद हम फिर दुबार से, उपर से, कवर करेंगे, डाल देंगे, तो हम वन मीक लेटर भी आपको दिखा देंगे, वन मीक लेटर में किवाटा हो जाता है, अब हम इसे, मिक्स कर देंगे, करते हैं, आप इसमें किसी बड़े की भी हैर्फ ले सकते हैं, और मुस्ट बड़े ही करेंगे, यूँकि बच्चे तो यह करे सकते हैं नहीं, क्योंकि यह बड़ोगा, क्योंकि अगर आप करेंगे, तो आपके हाद गंद हो जाएंगे, करेंगे, उक्रोब। तो अभी हमने ले लिया है एक पॉट और इसमें हमने होल कर दिया है तो इसमें नीचे पानी भरेना एक पस्थर लगा लेंगे जिससे इसका रास्ता लाइब करेंगे थोड़ी तप्तिया लीव वेस्ट लीव वेस्ट लीव वेस्ट लीव वेस्ट काम करेंगी तो अभी हम इससे फिल कर देंगे इससे पूरा फिल मत करिये अब हमें कितना फिल करना है इतना फिल करना फिर इस गो तो अभी हम प्लांट लगाएंगे कुछ इस टाइब वा इसकी वह जड़ कितना अची है रूट्स टाइब तबर्स टाइब प्ल्स काम का और अधिया इसकी ड़्यक्त प्लाइब क्योंकि यह जब मिट्टी में नहीं होता है इनकी देट हो जाती है अग्सार कि देखिए हम इसको लगा दे जा रहे हैं और इसको फिर से कवर करना है यह कुछ इस टाइप से हमें कवर करना है जैसे कि जैसे कि रूट से वह एक दम अंदर चली जाएं लगकि इसको इतना कवर कर दीजें जहीं अच्छे से प्लांट हो जाएं कि देखिए हमने इसको फूल नी किया है नहीं आप करिएगा क्योंकि फूल से फिर हम जब वाटर देते हैं इसको वाटर सारा कसा रहनी कर लियाता है दागि हम जब वाटर देम अठ्रीक मिल पाल्ड में और यह थे यह है और आरे प्लांट ना किया है हम एसमें वाटर लिए यह एकलम राड़ देम राड़ी है प्रभाउ ना स्लेय बदर पूल देखिए okay please like it like subscribe and share and like